नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं VkTull channel Vishnu ji के साथ। दोस्तों कैसे हैं आप सब, उम्मीद करता हूं अच्छे होंगे। दोस्तों आज के वीडियो में जो आपको बिजनेस आइडिया बताने वाला हूं वो बिजनेस पूरे साल चलने वाला है और दोस्तों बिल्कुल कम पूंजी कम पूंजी से शुरू किया जा सकता है। मात्र दस हज़ार रुपये से शुरू करके आप चाहें तो उससे लाखों रुपए कमा सकते हैं और आराम से आप गांव में रह करके कमा सकते हैं, आपको शहर में जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। दोस्त मैंने आपको जो थंबनेल पे दिखाया है सेम वही चीज़ आपको बेचना है, सेम उसी तरह से आपको बेचना है और घुमा करके बेचना है, गांव में बेचना है। आपको पूरे छः घंटे उसको मतलब वर्क करना है। जिस तरह से आप कोई नौकरी करने जाते हैं तो आठ घंटे करते हैं, लेकिन आपको अपना काम है तो छः घंटे ही करें और आराम से रुक रुक कर घूम करके मतलब खाते पीते हुए आराम से मतलब उसको घूम कर बेचें, आप पैसे का पैसा कमा सकते हैं। और सालाना दस हज़ार रुपये लगाकर अगर आप लाखों रुपए कमा रहे हैं तो इससे अच्छा और कोई छोटा सा बिजनेस सालों साल चलने वाला नहीं मिलेगा। दोस्त ये जो बिजनेस है ये आप देख ही रहे होंगे, जैसे कि मैंने थंबनेल पे पहले ही आपको दिखा दिया है, वही देखकर आप इसको क्लिक किए होंगे। तो मैं बता दूं कि ये जो बिजनेस है वो वस्त्र बेचने वाला बिजनेस है और वो भी रेडीमेड कपड़े, जो रेडीमेड सिले सिलाए कपड़े होते हैं उसको आपको बेचना है। जी हाँ मेरे दोस्त, और अगर मान लीजिए छोटा मोटा कपड़ा जो गांव में चलता है, जो लोग गांव में ज़्यादातर पहनते हैं, लेडीज़ कपड़े, जेंट्स कपड़े, बच्चों के कपड़े, बस आपको क्या करना है, बस इसी को बेचना है। अगर एक कपड़े से अगर दस बीस रुपये ही आपको मुनाफा हो रहा है तो आपने बीस कपड़ा तीस कपड़ा ऐसे इसी तरह से अगर घूम करके आपने बेच दिया तो आपका कम से कम अगर तीन सौ रुपया भी अगर आपने कमा लिया, तीन सौ रुपया आप मतलब नाश्ता पानी सारा कुछ छांट करके अगर तीन सौ रुपया भी कमा लिया तो आपका सालाना एक लाख आठ हज़ार रुपया होगा। मैं आपको मोटा मोटी एग्जांपल दे रहा हूँ, लेकिन दोस्त अगर आपने इससे अगर ज़्यादा कमाया तो आंकड़ा इससे ज़्यादा भी जा सकता है। तो दोस्त ये जो बिजनेस है इस प्रकार से आप कर सकते हैं और पैसे कमा सकते हैं। दोस्तों मैं ये बता दूं कि ये बिजनेस गांव में अभी तो किए हुए हैं, लेकिन ये बिजनेस ऐसा है कि ये कभी ख़त्म होने वाला नहीं है। जितने लोग बढ़ते जाएंगे, जितने मतलब बच्चे पैदा होते रहेंगे, लोग बढ़ते रहेंगे, पढ़ाई लिखाई चलती रहेगी, लोग हर प्रकार के कपड़े पहनते रहेंगे और पहनना ही पड़ेगा। तो दोस्त ये बिजनेस ऐसा है कि कपड़ों का ही बिजनेस है, कपड़ा ही बेचना है और आराम से इसको बेचकर आप कमा सकते हैं और ये कभी ख़त्म ना होने वाला बिजनेस है। और इस इस बिजनेस का खासियत सबसे बड़ा ये है कि आपको ना धूल लगना है, ना मिट्टी लगना है, ना कजड़ी लगना है। आपको बस जिस प्रकार से आपने घर पे तैयार हुए हैं बस उसी प्रकार से आपको घूम करके आपको न उसमें कचरा लगना है, न शर्ट गंदा होगा, न न आपको कुछ उठाना है, न कुछ रखना है और आराम से आप कम पूंजी में आप कमा सकते हैं पैसे। तो दोस्त आज के जानकारी में मैंने आपको जो आइडिया बताया ये सबसे अच्छा आइडिया है। अगर आप इस बिज़नेस को करना चाहते हैं तो ज़रूर करें, क्योंकि इस बिज़नेस में आपको घाटा नहीं लगेगा। तो दोस्त अब मैं आज के वीडियो में बस इतना ही। अब मैं कल के वीडियो में आपको कुछ नया बताऊंगा, कुछ नया आइडिया दूंगा, बिजनेस आइडिया। हो सकता है इस वीडियो में अगर आपको कुछ समझ में आया होगा तो एक वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कीजिएगा। तो चलिए दोस्त फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।